नमस्कार, संडे एंड फंडे रेसिपी में आपका स्वागत है। आज मैं अपना मनपसंद रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, मटर का निमोना। मेरी गारंटी है कि इसे खाने के बाद आपकी भी फेवरेट हो जाएगी। और हाँ, अगर इस चैनल को आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। तो आइए हम मटर का निमोना बनाना शुरू करते हैं। चलिए हम देख लेते हैं इनमें किन किन सामानों की ज़रूरत है। निमोना बनाने के लिए हमने लिया 400 ग्राम हरी मटर, एक आलू। अगर छोटा आलू है तो आप दो ले सकते हैं। पेस्ट बनाने के लिए हमने अदरक एक इंच, दो ग्रीन चिली, लहसुन की कलियाँ छः सात, हरी धनिया। फ्राई करने के लिए तीन टेबल स्पून राई का तेल, गरम मसाला एक चम्मच, हल्दी पाउडर एक चम्मच, मेथी दाना आधा चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, कोहड़ौरी चार पाँच। कोहड़ौरी बनाने का विधि पहले वीडियो में हमने बताया हुआ है, जिसका लिंक इस वीडियो के अंतिम में दिया हुआ है, आप वहां से फॉलो कर सकते हैं। आइए सबसे पहले हम पेस्ट बनाना शुरू करते हैं। पेस्ट बनाने के लिए इसको बड़ा बड़ा टुकड़ा काट लेते हैं। ये अच्छी तरह पिस गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। इसके बाद मटर भी पीस लेते हैं। मटर याद रहे दरदरा पीसना है हमें, अच्छी तरह से नहीं पीसना। मटर को हमने दरदरा पीस लिया है। पेस्ट हमारा तैयार है। अब हम आलू को बड़े-बड़े पीस में काट लेंगे। निमोना बनाने के लिए मटेरियल हमारा तैयार हो गया है। अब हम निमोना को फ्राई करते हैं। निमोना फ्राई करने के लिए सबसे पहले हम तेल डालेंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम सबसे पहले मेथी डालेंगे। आंच को धीमा कर देंगे। फिर कोहरौरी डालेंगे। पिसा हुआ मटर डालेंगे।
इसको दो मिनट तक फ्राई करेंगे। मटर को फ्राई करते दो मिनट हो गया है। अब हम इसमें आलू डालेंगे, पेस्ट डालेंगे, गरम मसाला डालेंगे, हल्दी डालेंगे, हल्दी डालेंगे। अब हम इसको पाँच मिनट तक भूनेंगे। निमोना को भूनते हुए पाँच मिनट हो गया है। अब इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब आइए इसमें हम पानी डाल देते हैं। इसमें हमने डेढ़ गिलास पानी डाला है। अब स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब इसे ढक करके रख देंगे दस मिनट के लिए। निमोना अब उबलने लगा है। अब हम इसे खोल के पकाएँगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। निमोना हमारा पक गया है। इसे चावल और चपाती के साथ हम सर्व करते हैं, लेकिन चावल के साथ इसका खाने में मज़ा ही अलग है। अब हम गैस बंद कर देते हैं। मुझे आशा है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इस संडे ये रेसिपी अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने एक्सपीरियंस कमेंट के ज़रिए हम तक शेयर कीजिए। नेक्स्ट संडे हम फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ खाएँ, स्वस्थ खिलाएँ, स्वच्छता पर विशेष ध्यान दें। बाय।